नमस्कार दोस्तों, रॉयल इंडिया में स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं ग्रीन इफ़ेक्ट के बारे में। अगर आप एक यूट्यूबर हो तो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण जानकारी है। यूट्यूब के लिए वीडियो बनाना, उसे एडिट करना और फिर यूट्यूब पर पोस्ट करना, इसमें बैकग्राउंड एक बेहद अच्छी भूमिका निभाती है। तो आज हम बात करने वाले हैं कि ग्रिड इफ़ेक्ट कैसे लगाते हैं। तो वीडियो के साथ बने रहिए और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।
तो हम क्या करेंगे, सिंपली अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पे आएंगे। मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पे आ जाने के बाद हम प्ले स्टोर को ओपन करेंगे। प्ले स्टोर में लिखेंगे V N video editor maker blog now और इसको इंस्टॉल करके इसको ओपन करेंगे। दोस्तों ओपन करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने ऑलरेडी ग्रीन इफ़ेक्ट लगाया हुआ है और ग्रीन इफ़ेक्ट लगा करके इसको मैंने एक न्यूज़ रिपोर्टर के रूप में तैयार किया है। तो यहाँ से हम सिंपली क्या करेंगे, इसको वीडियो बना करके और अपने हिसाब से इसको एडिट करेंगे। आप देख सकते हैं कि मैंने एक न्यूज़ का फ़ोटो ले, ले लिया है और उसके बाद मैंने एक वीडियो ले लिया है। तो वीडियो में हम क्या करेंगे, वीडियो वाले पे क्लिक करेंगे। वीडियो वाले पे क्लिक करने के बाद हम क्या करेंगे, नीचे एक ऑप्शन है क्रोमा का, क्रोमा के ऑप्शन पे जा कर के हम क्लिक करेंगे। क्रोमा के ऑप्शन पे जाके क्लिक करने के बाद आप जैसे देख सकते हैं इस प्लस आइकन को हम रिमूव कर रहे हैं तो मेरा जो बैकग्राउंड है रिमूव हो रहा है। तो इसको हम क्या करेंगे, इसको फ़िलहाल हम साइड कर लेते हैं। और आप देख, देख सकते हैं कि मेरा जो बैकग्राउंड इफ़ेक्ट है वो पूरा आप लोगों को अब दिखाई देने लगा होगा। तो इस प्लस आइकन वाले को हम क्या करेंगे, सिंपली कहीं ऐसे जगह पर रखेंगे जहाँ पर बैकग्राउंड रिमूव हो जाए। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से अपने तरीक़ा से इसको सेट कर लेंगे और सेट करके यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको कम या फिर बेसी कर सकते हैं। तो मैं सिंपली इतना रहने देता हूँ, आप देख सकते हैं। और नीचे स्पिल का एक ऑप्शन है, स्पाइल का ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे तो इसको हम ब्राइटनेस टेम्पलेट के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है, फ़िल्टर के लिए। तो इसको हम ज़ीरो ही रहने देंगे और यहाँ से हम ओके कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कि मेरा जो बैकग्राउंड है पूरा रिमूव हो चुका है और इसको हम क्लिक करेंगे और चला कर देखेंगे कि ये बैकग्राउंड मेरा रिमूव हुआ है या नहीं। तो सिंपली आप देख सकते हैं कि मेरा बैकग्राउंड जो है रिमूव हो चुका है पूरा और उसके बाद मेरा वीडियो भी है जो अच्छे क्वालिटी में बन रहा है। तो दोस्तों, आप लोगों ने बैकग्राउंड कैसे इरेज करते हैं, कैसे इसको हटाते हैं, इतना तो सीख ही लिया होगा। इसमें क्या-क्या करना पड़ता है, इसमें स्प्लिट का भी ऑप्शन ऊपर से दिया हुआ है, जहाँ से हमको पसंद नहीं है वहाँ से हम स्प्लिट कर सकते हैं। और उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से एक एक्सपोर्ट का ऑप्शन है, एक्सपोर्ट का ऑप्शन पर जा कर के और इसको अपने गैलरी में सेव कर लेंगे।
दोस्तों आज आप लोगों ने देखा कि ग्रीन इफ़ेक्ट कैसे लगाते हैं, क्रोमा की कैसे यूज किया जाता है और कितना आसान तरीका से मैंने एक ग्रीन इफ़ेक्ट को रिमूव कर दिया। तो दोस्तों वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।